रमन मलिक पर। ये युवा परेशान है, बेरोजगारी एक क्लियर एंड प्रेजेंट डेंजर है। बेरोजगारी को लेकर, रोजगार को लेकर तनाव ये बन रहा है हरियाणा चुनाव का सबसे बड़ा मुद्दा क्या?
नहीं देखिए संजीव जी, ध्यान भटकाने की एक बात है। एक सौ सैंतालीस करोड़ लोग हैं भारत में, सबके लिए सरकारी नौकरी तो पैदा नहीं हो सकती। सबके पास व्यवसाय अपने जिस तरीके से बनने होते हैं, ये सब चलता रहता है। आपके सामने है कि आप ये देखें कि केरल से कितने हैं, कर्नाटका से कितने हैं, तेलंगाना से कितने हैं, पंजाब से कितने हैं, उसके कंपैरिजन में हरियाणा को देखें तो फिर आपको एक और आंकड़ा नज़र आएगा। मैं तो ये पूछना चाहता हूँ कि आज आप बात कर रहे हैं बाहर जाने की, आप तो खुद बाहर गए थे, आपके पिताजी भी बाहर जाके काम करके आए थे, वो तो बात आप भूल गए होंगे।
हम्म।
उनको किस चीज़ की कमी थी तब? वो कौन सी वो कौन सी डंकी या कौन सा कमाई करने गए थे वो मेरे को नहीं पता, लेकिन ये आपको बताना पड़ेगा। ये भी बताना पड़ेगा कि जिस जिन लोगों को आपने टिकटें दी हैं,
पर छत्तीस फीसदी बेरोजगारी दर थी ना भाई। 2014 में आप आए थे, आपने कहा था दो करोड़ रोजगार हर साल देंगे, तो 20 करोड़ रोजगार दिए जाने थे, उसमें हरियाणा में भी दिए जाते। छत्तीस फीसदी बेरोजगारी दर, पलायन एक बड़ी समस्या है। आप जहां गुड़गांव में रहते हैं, आप मुझसे बेहतर जानते हैं रमन मलिक, इस बात को तो आप खारिज नहीं कर सकते ना।
देखिए जिस तरीके से जिस तरीके से इकोनॉमिकल साइज बढ़ा है, देखिए जिस साइज से इकोनॉमी का साइज बढ़ा है जिस तरीके से, चाहे वो आप कार सेल्स देखेंगे, टू व्हीलर सेल्स देखेंगे, आप ट्रैक्टर्स की सेल देखिए, आप ट्रक्स की सेल देखोगे, वो आपको अपने आप ग्रोथ का बताता है कि इंडिकेशन क्या है। जो ई पी एफ ओ का है उसका डेटा भी आपको ये बताता है कि आंकड़े असलियत में कहाँ जा रहे हैं। मैं उससे मना नहीं करता, उसको देखना पड़ेगा और आपको उसमें एक और स्टोरी नज़र आएगी जो आपको स्टोरी सी एस सी एस वगैरह जो जो ये दूसरी एजेंसी हैं वो नहीं दिखाती। मैं तो एक एक चीज़ ये पूछना चाहता हूँ कि जब आज की समय में जब आप ये बात कर रहे हैं तो मैं ये ये सामने आपके रखना चाहता हूँ कि आप पलायन की बात कर रहे हैं ना, पलायन का एक फलसफा हरियाणा के नूह में से आया है, जहां मामन खान ने करेक्ट वर्ड्स में बोला है कि मैंने सबकी लिस्ट बनाई हुई है और हमारी सरकार आते ही फिर मैं देखूंगा, या तो ये यहाँ रहेंगे या तो हमारी मानेंगे या हमारे हम इनको यहाँ से भगा देंगे, यहाँ नहीं रहेंगे।
हम्म। तो मामन खान के डर से कुरुक्षेत्र में, लाडवा में, अंबाला में,
फिर पलायन ऐसा भी है संदीप जी। दूसरी चीज आपको बता देता हूँ, दान सिंह जैसे व्यक्ति 126 करोड़ है। एक मिनट सर सुन लीजिए, सर सुन सुन तो लीजिए सर, सर सर आप बड़े पत्रकार हैं, मैं आपके आगे हाथ जोड़ के बोल रहा हूं कि आप सुन लीजिए।
वहां से लोग जा रहे हैं विदेश। अच्छा, नहीं मैं समझना चाह रहा हूं। हम्म हम्म
मैं आपको जो बता रहा हूं कि दान सिंह के पास 126 करोड़ रुपया है, जिसके ऊपर ईडी ने उनके ऊपर कर, केस करा हुआ है। वो जो है वो इकोनॉमिक डिस्पैरिटी कहाँ से आई है? या या इनके hooda साहब से पूछे कुंडू साहब के पास कितना पैसा है, दुष्यंत चौटाला जी से, चौटाला परिवार में अजय चौटाला जी, अभय चौटाला जी के परिवारों में कितना पैसा है, आप देखिए ये कहाँ से आई है डिस्पैरिटी। क्या ये ये बोलना, ये लोग भी बाहर जाके पढ़ के आए, चाहे दीपेंद्र hooda है, चाहे दुष्यंत hooda है, दुष्यंत चौटाला है, चाहे दिग्विजय चौटाला है, क्या ये बाहर जाके पढ़ के नहीं आए या बाहर नहीं गए?
अच्छा, आप वाले आपके नेताओं के बच्चे तो बाहर पढ़ते नहीं है, पूरी लिस्ट निकाल के बताऊं, राजनाथ सिंह से लेकर रविशंकर प्रसाद से लेकर स्मृति ईरानी की बेटी से लेकर सबके नाम गिनवाऊं यहां पर।
पॉइंट ये है कि आप एक सामान्य भारतीय को, सर सर आप पूरी लिस्ट बता दीजिए, मैं उसका लिए मना नहीं कर रहा हूं।
तो
मेरा कहने का मतलब है आप उस चीज को गलत ठहराइए जो आप खुद ना करते हो।
अच्छा, हमाम में सभी नंगे हैं,
आप ये मत बोलिए कि जी मैं करूं तो ठीक और दूसरा करे तो गलत। मेरा पॉइंट यहां पे यह है, मैं आपसे यह पूछना चाहता हूं कि अगर कमाई के लिए कोई बाहर गया उसमें कोई पाप नहीं कर रहा, लेकिन ये जो डंकी रूट है, ये डंकी रूट का जो एक नया फलसफा शुरू हुआ ओपन बॉर्डर्स का यूरोप का, उसमें भी बढ़ोतरी हुई।
सिर्फ कमाई के लिए जा रहा है, और यहां जो रुके हुए हैं उनको नौकरी मिल रही है क्या? अभी भी हम गोल गोल, सीधा सवाल, सीधा सवाल है, रोजगार मिल रहे हैं? अगर हम अग्निपथ की बात करें, दस हजार हरियाणा के युवा फौज में भर्ती होते थे ना हर साल, अब कितने हो रहे हैं आप बताइए।
बिल्कुल मिलते हैं। जो संदीप जी, संदीप जी युवाओं को अग्निवीर में भी प्रोग्राम में मिला है, उसके बाद लेटरल और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की भी बात हुई है, प्राइवेट सेक्टर भी बढ़ा है, उसमें भी आया है।
वो तो कब नौ मण तेल होगा, कब राधा नाचेगी, कब वो चार साल पूरी करके आएंगे, उसके बाद कब नौकरी मिलेगी।
लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जहां कांग्रेस ये बात कह रही है, जहां कांग्रेस ये बात कह रही है, सर सर मैं तो आपको छोटी सी उदाहरण दे रहा हूं सर, छोटा सा उदाहरण दे रहा हूं।
हम्म
कांग्रेस ये कह रही है ना, कम से कम इनसे ये तो पूछ लो कि आपकी अपनी इंडियन नेशनल यूथ कांग्रेस की आसाम की जो अध्यक्षा थी, उसने आरोप लगाए जिस व्यक्ति के ऊपर उत्पीड़न के, उसी व्यक्ति को आपने बादशाहपुर से टिकट देकर लड़वा रहे हो वर्धन यादव को।
हम्म
तो मैं पूछना चाहूंगा कि Rahul Gandhi को ये चीजें नहीं दिखती हैं क्या? ये युवा का मुद्दा नहीं है?
हम्म।
ये युवा का मुद्दा बिल्कुल नहीं है क्या?
जैसे बृजभूषण शरण सिंह के बेटे को टिकट दे दी, इधर ये दे दी, आप विषयांतर कर रहे हैं कि भाई उधर उनका देख लो, हमारा देख लो।
या मामन खान वाला विषय कोई विषय नहीं है? हरियाणा के ये विषय हैं कि आप, आपको ये बोला जा रहा है कि एक प्रांत में से हिंदुओं को निकाल के बाहर फेंक दिया जाएगा,
मैं अभी सिर्फ रोजगार पर सीमित, जिस दिन यौन शोषण की बात होगी सब चीजें करते हैं, पूरी चर्चा करते हैं।
क्योंकि, क्योंकि अगर ऐसा माहौल होता है तो फिर इंडस्ट्री नहीं आएगी। अगर ऐसा माहौल पैदा होता है तो इंडस्ट्रियां नहीं आएंगी।
इंडस्ट्री नहीं आएगी,
अगर इंडस्ट्री नहीं आएगी तो युवा को नौकरी कहां से मिलेगी?
इंडस्ट्रियां आई हैं,
अगर आप किसान के नाम पे एक, एक प्रत्याशी को डेढ़ घंटा सड़क पे ऊपर कब्जा के रख लो, उसकी लिंचिंग करने की हिम्मत करो।
इंडस्ट्रीज आई। ये सवाल पिछले दस साल में एक बड़ी रमन रमन रमन
सर कल, कल पवन सैनी को, डॉक्टर पवन सैनी को कल डेढ़ घंटा रोक के रखा, उनकी लिंचिंग करने की कोशिश करी गई, और वो प्रोग्रेसिव फार्मर्स यूनियन वाले हैं जो ये कांग्रेस ने खड़े करे हुए हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ये माहौल बनाता है क्या नौकरियों का?
रमन, बहुत अच्छा विषयांतर आप करते हैं, गोल पोस्ट शिफ्ट करते हैं। पिछले दस सालों में हरियाणा में एक बड़ी फैक्ट्री बताइए जो लगी।
फैक्ट्रियों से नौकरी इजाद होती है ना, बताइए।
जितनी नकले काम हुए थे संदीप जी, भूतिया आईएमटी खड़े करे हुए थे आपके अपने प्रोग्राम के ऊपर। दीपेंद्र हुड्डा जी बड़े जोर शोर से बोलते थे, छह आईएमटी खड़े करे, उनमें से बसाए कितने? बसाए हमने।
आपने कितने बसाए?
उन भूतिया महलों को हमने बसाया, हमने इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करा कि वहां पे लोग जाना शुरू हुए।
मेट्रो लाइन में कितने किलोमीटर का इजाफा किया? मेट्रो लाइन में कितने किलोमीटर का इजाफा किया?
किसमें जी?
मेट्रो लाइन में आप तो मुंबई
नेशनल हाईवे में कितने किलोमीटर का इजाफा हुआ?
गुरुग्राम में नेशनल मैं पूछ कुछ रहा हूं, आते का अरे भाई एक एक चीज, एक एक चीज पे आ जाएंगे ना।
नेशनल हाईवे में कितने किलोमीटर का इजाफा हुआ? नई रेलवे कंपनियां बनी और उसने कितने बनाए?
पहले पहले मेट्रो, अच्छा मेट्रो का जवाब नहीं है, नहीं है जवाब, नहीं है जवाब, नहीं है जवाब।
एक मेट्रो के पीछे जा रहे हो, एयरपोर्ट के पीछे नहीं जाओगे। एक मेट्रो के पीछे जा रहे हो, एयरपोर्ट के पीछे नहीं जाओगे, क्योंकि यातायात का साधन एयरपोर्ट नहीं होता।
तीस हजार छात्र विदेश में मेडिकल पढ़ाई के लिए जाते हैं, कितने मेडिकल इंस्टीट्यूट और कॉलेज खुले हरियाणा में?
उसके अलावा अगर अगर नेशनल हाईवे हमने बढ़ोतरी करी तो वो समग्र विकास नहीं हुआ।
कितने मेडिकल कॉलेज, कितने विश्वविद्यालय खुले हरियाणा में दस साल में?
सारे के सारे 22 के 22 जिलों के अंदर काम जारी है, जमीनें एक्वायर भी हुई, अलॉट भी हुई, और एक में भी एक में भी घपले का खबर नहीं है एक में।
काम जारी है। अच्छा, बने कितने, तैयार कितने हुए दस साल में? दस साल में तैयार कितने हुए?
सर ये जो हर हर जिले के अंदर मेडिकल कॉलेज का था, ये 2016-17 के समय मनोहर लाल जी ने अनाउंस करा था, उसके बाद से एक्वायरमेंट भी हुई, काम भी चालू हुए, डीपीआर भी बनी, टेंडर भी गए।
कितने तैयार हुए? काम चालू हुए, काम चालू, ठीक है।
प्रदेश।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।